तोप चलती कैसे चलिए जानते हैं दरसल इसको चलाने के लिए तिन लोग लगते हैं पहले इंसान तोप में बारूत को डालता था दूसरे इंसान तोप में गोले को डालता था और तीसरे इंसान तोप की बत्ती के अंदर आग लगाता था तोप का ये उपर के हिस्सा लोहे का बना होता है और इसके नीचे टायर लगे होते हैं तोप एक तरफ से बंद और एक तरफ से खुली होती है तोप को चलाने के लिए सबसे पहले इसके नीचे लगे टायर से दुस्मनों की तरफ करते थे और फिर एक आजमी इसके अंदर बारूद डालता था इसके बाद उस बारूद को डंडे से अंदर करते थे और ये अंदर जाकर इस हिंसे में फंस जाता था और फिर इसके अंदर डाला जाता था इस गोले को जो की इस बारूद के आगे लग जाता था और फिर इसके पीछे एक बत्ती लगाकर आग लगा दी जाती थी जिससे बारूद में आग लग जाती थी और गोला सूठ हो जाता था वैसे आपने कभी से देखा या नहीं कोमेंट में जरूर बताना